हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class eighth science chapter seven conservation of plants and animals. Last videos में हम काफ़ी कुछ देख चुके हैं इस चैप्टर में, डिफॉरेस्टेशन, इट्स कॉन्सिक्वेंसेस, उसके बाद हमने बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में देखा, नेशनल पार्क्स के बारे में देखा है ना, फिर सेंचुरीज, बायोस्फीयर सेंचुरीज के बारे में देखा था, फिर हमने जो था एंडेंजर्ड स्पीशीज़ के बारे में देखा था और उसके बाद हमने रेड डेटा बुक देखी थी। अब अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियो नहीं देख पाए हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके ये वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं migration. What is mean by the migration? Migration मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह तक जाना और वापस अपनी जगह पर आना। मतलब कि होता क्या है, हमने देखा था जो एक्सट्रीमली एडवर्स कंडीशंस में रहने वाले एनिमल्स होते हैं वो कुछ कारणों से माइग्रेट करते हैं। तो अब हम देखते हैं क्या होता है migration. The excursion party when then enters deeper into the forest under the guidance of Madhav ji. Madhav ji के गाइडेंस में वो लोग काफ़ी अंदर फॉरेस्ट में गए। They sit near the Tawa reservoir to relax for some time, और वो तवा रिजर्वायर के सामने कुछ देर के लिए रिलैक्स होने बैठ गए। Paheli observe some of the birds near the river. Paheli ने कुछ बर्ड्स को उस रिवर के आसपास देखा। Madhav ji tells the children that these are migratory birds. Madhav ji ने उनको ये बताया कि ये जो बर्ड्स हैं वो कौन सी बर्ड्स हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, और ये जो बर्ड्स हैं ये किसी दूसरे पार्ट से उड़कर यहाँ पर आई हैं। These birds have flown here from other parts of the world. ये जो है ये दूसरे पार्ट से उड़ के यहाँ तक आई हैं। आपको याद हो तो आपने क्लास सेवन्थ में जो था वो पढ़ा था इनके बारे में। Migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of the climatic changes. होता क्या है, ऐसे बर्ड्स जो बहुत ज़्यादा एडवर्स क्लाइमेट में रहते हैं, तो जब क्लाइमेट चेंज होता है तो उस वक्त वहाँ उनका सर्वाइव करना मुश्किल होता है, या फिर वो लोग रिप्रोडक्शन के पर्पस से उस जगह से ऐसी जगह तक आ जाते हैं, ऐसे क्लाइमेट कंडीशन तक आ जाते हैं जो उनके लिए सूटेबल होता है, जहाँ वो आसानी से रिप्रोडक्शन कर सके। और जब वापस क्लाइमेट ठीक हो जाता है तो वो वापस अपने प्लेस पे चले जाते हैं। तो इसके लिए वो थाउजेंड्स किलोमीटर की डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल करके आते हैं। और मेनली ये जो बर्ड्स हैं ये विंटर में देखने को मिलती है, एक्सट्रीम विंटर जो पोलर रीजन पे होता है, मतलब इतना ज़्यादा जब कोल्ड पड़ने लगता है तो उस वक्त ये माइग्रेटरी बर्ड्स जो है वहाँ से माइग्रेट होकर इधर थोड़े हॉट एरियाज़ में आ जाती हैं। They fly for laying eggs as a weather in their natural habitat become very cold and inhospitable. वही मैंने आपको बताया कि वहाँ का वेदर बहुत ठंडा होने के कारण, बहुत कोल्ड होने के कारण ये वहाँ रिप्रोडक्शन नहीं कर पाती हैं।
Birds who cover long distance to reach another land are known as the migratory birds. ये बर्ड्स जो हैं ये क्या कहलाती हैं? माइग्रेटरी बर्ड्स, क्योंकि एक ये लॉन्ग डिस्टेंस कवर करके जाती हैं। एस पहली मैंने आपको वही बोला क्लास सेवन्थ में आपको आया था एडॉप्टेशन वाला जो चैप्टर सेवन है उसमें आपने माइग्रेशन के बारे में पढ़ा है कि माइग्रेशन उसमें होता है। Then हम आ रहे हैं recycling of paper. Paper recycling क्या होती है? Professor Ahmed draws attention of the children to another cause of deforestation. देखिए हमने शुरू में कॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन देखे और वहाँ बैठे बैठे प्रोफेसर अहमद ने बच्चों को एक बहुत बड़ा कॉज बताया डिफॉरेस्टेशन का। उन्होंने ये बताया कि 17 full grown trees to make one ton of paper. 17 full grown trees जो हैं जब वो कट किए जाते हैं तो उससे वन टन ऑफ पेपर बनता है और हम कितना पेपर यूँ ही वेस्ट कर देते हैं। Therefore we should save paper. इसीलिए हमेशा पेपर बचाना चाहिए, हमें पेपर का मिसयूज़ नहीं करना चाहिए। कॉपीज़ में यदि पेजेस बच गए हैं तो उन्हें ऐसे ही नहीं फेंकना चाहिए, बिना मतलब कॉपी से पेज जो है वो टीयरिंग ऑफ पेपर नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इतने ज़्यादा ग्रीन प्लांट को कट करके, can you imagine 17 green plant full growth है ना, उनको ग्रो करने में कितना टाइम लगा होगा, कितने सालों में वो इतने बड़े होंगे, और उनको इस तरह से कट करके क्या कर दिया जाता है, पेपर बनाने में यूज़ किया जाता है। Professor Ahmed also tells that paper can be recycle five to seven times for the use. आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग कॉपीज़ यूज़ करते हो तो अलग अलग क्वालिटी की मिलती है। एक कुछ कॉपी एकदम वाइट पेजेस की होती है, फिर कुछ येलो, कुछ येलो और कुछ एकदम येलो कॉपी आती है जिन्हें आप रफ पेजेस में यूज़ करते हैं। तो वो जो है वो पेपर को बार बार रिसाइकल किया जाता है ताकि वेस्टेज ऑफ पेपर कम हो, क्योंकि अगर वेस्टेज ऑफ पेपर कम होगा तो ट्रीज़ की कटिंग जो है वो रुक जाएगी, ठीक है ना। तो फाइव टू सेवन टाइम जो है इसका यूज़ किया जाता है। If each student saves at least one sheet of paper in a day, we can save many trees in a year. यदि हर बच्चा एक शीट ही पेपर की रोज़ बचाए, मतलब आप सोच लो कि मुझे आज एक शीट किसी भी तरह से सेव करनी है, चाहे आप लिखने में कमी करो, चाहे आप पेपर फाड़ो मत, कुछ भी करके अगर आप एक शीट पेपर बचा रहे हो तो हर साल बहुत सारे पेड़ जो हैं वो कट होने से बच जाएँगे। We should save, reuse and used paper and recycle it. हमें क्या करना चाहिए, पेपर को सेव करना चाहिए और जो पेपर यूज्ड हो चुके हैं उनको फिर से यूज़ करना चाहिए, रीयूज़ करना चाहिए और फिर उसे रिसाइकल करना चाहिए ताकि फिर से उनका किसी उसी तरह के कामों में या दूसरे कामों में यूज़ हो जाए। By this we not only save trees but also save energy and water needed for manufacturing paper. इससे ना सिर्फ हम प्लांट्स को बचा रहे हैं बल्कि जो और दूसरे चीज़ें लग रही हैं जैसे वाटर लग रही है, एनर्जी लग रही है, है ना, पेपर बनाने के लिए, हम उसको भी सेव कर रहे हैं, हम उसको भी बचा रहे हैं। Moreover the amount of harmful chemical used in paper making will also be reduce. और उसी के साथ साथ जो हार्मफुल सब्सटेंस पेपर बनाने में कुछ यूज़ होते हैं वो भी बच जा रहे हैं, मतलब उनका भी यूज़ कम से कम हो रहा है। फिर हम आ रहे हैं रिफॉरेस्टेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमने स्टार्ट किया था डिफॉरेस्टेशन से और अब हम एंड करेंगे रिफॉरेस्टेशन। डी मतलब होता है कट, री मतलब लगा देना। तो अब एंड में क्या है, Professor Ahmed suggest that the answer to deforestation is reforestation. अब डिफॉरेस्टेशन का एक कम करने का या ख़त्म करने का तरीका क्या है, रिफॉरेस्टेशन। जहाँ ट्रीज कट किए हैं वहाँ फिर से ग्रो कर दो। Reforestation is restocking of the destroy forest by planting new tree. Reforestation क्या होता है, फिर से पेड़ों को लगाना। जो पेड़ हम कट कर चुके हैं, डिस्ट्रॉय कर चुके हैं, उन्हें फिर से लगा देना, नए ट्रीज लगा देना, ये प्रोसेस जो है वो रिफॉरेस्टेशन कहलाती है। The planted tree should generally be of the same species and were found in the forest. अब देखिए रिफॉरेस्टेशन करते वक्त हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हम जो ट्री लगा रहे हैं वो उसी स्पीशीज़ के हों जिस स्पीशीज़ के ट्री वहाँ पहले थे या जो ट्रीज कट किए गए हैं। मतलब रिफॉरेस्टेशन करते वक्त ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी चाहिए क्योंकि हर ट्रीज़ का एक स्पेशल फंक्शन होता है इस इकोसिस्टम में। तो हमने जो ट्रीज़ कट किए हैं उन्हीं को हम लगाएं। We should plant at least as many trees as we cut. हमने जितने प्लांट कम किए हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। Reforestation can takes place naturally also. यह नेचुरली भी होता है, प्लांट्स के सीड्स नीचे गिर जाते हैं तो भी ऑटोमेटिकली जो है प्लांट ग्रो कर जाता है, ठीक है। If the deforested area is left undisturbed it reestablished itself. यदि डिफॉरेस्टेड एरिया अनडिस्टर्ब रहा, मतलब उसे कुछ भी ना किया जाए, उस पर कोई भी एक्टिविटी ना की जाए, तो ऑटोमेटिकली रिफॉरेस्टेशन भी हो जाता है, नेचुरल रिफॉरेस्टेशन भी हो जाता है। In natural reforestation there is no role of human being. जो नेचुरल रिफॉरेस्टेशन होता है उसमें ह्यूमन बीइंग का कोई भी रोल नहीं होता है क्योंकि वो ऑटोमेटिकली हो रहा है, नेचुरल प्रोसेस से हो रहा है। We have already caused tremendous damage to our forest. हमने वैसे ही बहुत सारा नुकसान अपने जंगलों को पहुंचाया है। If we have to retain our green wealth for future generation, plantation of more trees is the only option. और यदि हम चाहते हैं कि ये हमारा हरा वेल्थ, वेल्थ मतलब पैसा, ये बना रहे, प्लांट क्या है, ग्रीन मनी है, अगर हमारी ग्रीन वेल्थ इसी तरह बनी रहे फ्यूचर जनरेशन के लिए, उन्हें भी वो सारी चीज़ें मिले जो हमें मिली हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मोर प्लांटेशन करना पड़ेगा। नहीं तो जो पूरा इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब होने लगेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ने लगेगी, टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, वाटर साइकिल डिस्टर्ब होने लगेगी, वाइल्ड लाइफ ख़त्म होने लगेगी। बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस थे जो हमने देखे थे डिफॉरेस्टेशन के। तो अगर हमें वो सब रोकना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? Grow more and more plant. Professor Ahmed told them that in in India we have the forest act. Professor Ahmed ने बच्चों को बताया कि हमारे इंडिया में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है। इसका एम क्या है? Preservation and conservation of natural forest and meeting the basic needs of people living in और नियर द फॉरेस्ट. इसका एम ये है कि उन प्लांट्स या उन फॉरेस्ट को कंजर्व करना जो लगे हुए हैं, है ना, उनको लोग कट ना करें और उसी के साथ साथ वहाँ रहने वाले लोगों की बेसिक ज़रूरत का भी ध्यान रखना कि ऐसा ना हो, क्योंकि वो तो अपनी ज़रूरतें उस फॉरेस्ट से ही फुलफिलमेंट करते हैं, है ना, तो उनकी ज़रूरतें भी पूरी होती रहे और वो फॉरेस्ट प्रिजर्वेशन भी रहे, मतलब वहाँ प्लांट भी कट ना हो। After some rest, Madhav ji asked the children to start heading back because it is not advisable to stay in the jungle after some time. कुछ समय बाद माधव जी ने बच्चों को बोला चलो अब वापस चलो। क्यों? क्योंकि सनसेट होने वाला था और जंगल में सनसेट के बाद रुकना ठीक नहीं होता है, जितने भी वाइल्ड एनिमल है वो घूमने लगते हैं बाहर। On getting back, Professor Ahmed and the children thank Madhav ji for guiding them through this exciting experience. और वापस लौटने पर प्रोफेसर अहमद और बच्चों ने माधव जी को थैंक्स दिया उनको इस तरह से सारी चीज़ें बताने के लिए और इतने बढ़िया एक्सपीरियंस के लिए। तो आई थिंक आपको भी ये समझ में आया होगा कि हम जितना ज़्यादा प्लांटेशन करेंगे उतना ही अच्छा होता है। तो कम से कम कुछ नहीं तो अपने बर्थडे पर हमेशा एक प्लांट ज़रूर ग्रोथ करिए और जितना कम से कम हो पेपर वेस्ट करिए। ये दोनों ही चीज़ आप कर सकते हैं इसी उम्मीद के साथ। Thank you so much. If you have any doubt then message me और, uh, contact me. Keep studying, keep watching.